StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. Vijayanagar Empire from the eyes of travellers. Welcome to StudyIQ IAS. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आप सभी ने कभी ना कभी किसी न किसी कल्चरली इंपॉर्टेंट प्लेस या हिस्टोरिकल प्लेस की यात्रा तो जरूर की होगी। इस दौरान आपको अपने कल्चरल एनवायरनमेंट से डिफरेंट कल्चरल एनवायरनमेंट का अनुभव जरूर हुआ होगा। ठीक ऐसा ही कुछ अनुभव Vijayanagar Empire की यात्रा करने वाले फॉरेन travellers को भी हुआ था। इन travellers ने Vijaynagar Empire की राजनीति, सामाजिक रीति रिवाज, धार्मिक मान्यताओं, शहरी जीवन, व्यापार आदि का विस्तृत वर्णन अपने ट्रैवल अकाउंट्स में किया है। आज हम इन्हीं travellers के नजरिए से Vijayanagar Empire को जानने का प्रयास करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं इतालवी व्यापारी निकोलो डी कॉन्टी के यात्रा वृत्तांत से। निकोलो डी कॉन्टी। इतालवी व्यापारी निकोलो डी कॉन्टी Vijayanagar की यात्रा करने वाले पहले यात्रियों में से थे, जिन्होंने 1420 में देवराय प्रथम के शासनकाल में Vijayanagar की यात्रा की थी। वो देवराय प्रथम को भारत का सबसे शक्तिशाली राजा बताते हैं। Vijayanagar शहर के बारे में उन्होंने अपने ट्रैवल अकाउंट में बताया है कि इस शहर की परिधि 60 मील थी, जहां 90,000 आर्म्ड सोल्जर्स राजा की सेवा में हर समय मौजूद रहते थे। उन्होंने देवराय की 12,000 पत्नियों का उल्लेख किया है, जिनमें से 2 से 3,000 को राजा की पत्नियों के रूप में इस शर्त पर चुना जाता था कि राजा की मृत्यु पर वे भी उसके साथ जलकर सती हो जाएँगी। कॉन्टी ने इस प्रथा का यह कहते हुए उल्लेख किया है कि इसे उन महिलाओं के लिए एक बड़ा सम्मान माना जाता था। कॉन्टी ने कुछ ऐसे टेम्पल फेस्टिवल्स का उल्लेख किया है जो आज भी कर्नाटक में मनाए जाते हैं। Vijayanagar में हर साल होने वाले फेस्टिवल ऑफ लाइट का उल्लेख करते हुए वे कहते हैं कि इस दिन Vijayanagar के लोग मंदिरों और अपने घरों में तेल के दिए जलाते हैं। इसके अतिरिक्त वे एक अन्य फेस्टिवल के बारे में बताते हुए कहते हैं कि इस दिन Vijayanagar के लोग एक दूसरे के ऊपर केसरिया पानी का छिड़काव करते हैं। यहां तक कि राजा और रानी के ऊपर भी इस पानी का छिड़काव किया जाता था। उन्होंने Vijayanagar में होने वाले चैरियट फेस्टिवल के बारे में भी विस्तार से बताया है। इस फेस्टिवल में सजी धजी युवा महिलाएं नृत्य करने के साथ-साथ भगवान की आराधना करती थीं। इस फेस्टिवल के समय कॉन्टी सेल्फ सैक्रिफाइस का दृश्य देखकर दंग रह गए, जब उन्होंने कुछ महिलाओं को रथ के पहिए के सामने लेटकर आत्महत्या करते हुए देखा। कॉन्टी ने शादी विवाह के रिचुअल्स के बारे में भी विस्तार से बताया है। विवाह समारोह कई दिनों तक चलते थे। इन समारोहों में लोग कई तरह के म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स बजाया करते थे, जैसे फ्लूट्स और ट्रम्पेट। कॉन्टी के अनुसार ये म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स लगभग वैसे ही थे जैसे उसने अपने घर इटली में देखे थे।
Vijayanagar के बारे में उनका ऑब्जर्वेशन था कि वहाँ महामारी और अकाल नहीं पड़ते थे। कॉन्टी ने विजयनगर साम्राज्य में दास प्रथा का भी उल्लेख किया है। उनके अनुसार यहाँ की एलीट क्लास के पास बड़ी संख्या में दास होते थे। ऐसे व्यक्ति जो अपना लोन नहीं चुका पाते थे, वो लोन देने वाले के यहाँ दासों के रूप में कार्य करने लगते थे। ऐसा लगता है कि कॉन्टी विजयनगर में बॉन्डेड लेबर का उल्लेख कर रहे थे, जो उन दिनों दुनिया के अन्य हिस्सों में भी आम थी। दोस्तों, यहाँ हम देख सकते हैं कि कॉन्टी की दिलचस्पी एग्जॉटिक और आश्चर्यजनक चीजों का वर्णन करने में अधिक थी। ये एक सामान्य ह्यूमन नेचर है कि हम जिस सामाजिक सांस्कृतिक परिवेश में रहते हैं उसे स्टैंडर्ड मान लेते हैं और उससे अलग कुछ भी दिखने पर हम उसकी तुलना स्वाभाविक रूप से अपने सामाजिक सांस्कृतिक मानकों से करने लगते हैं। इस काल में विजयनगर आने वाले सभी यात्रियों में यह प्रवृत्ति देखी जा सकती है। आइए अब हम विजयनगर के बारे में अब्दुल रज्जाक के नजरिए को देखते हैं। अब्दुल रज्जाक अब्दुल रज्जाक 1443 ईस्वी में देवराय द्वितीय के दरबार में ईरान के शासक शाहरुख के राजदूत के रूप में आए थे। उन्होंने विजयनगर को सात दीवारों से घिरा हुआ बताया है, जिसके सेंट्रल पार्ट में बाग बगीचे, बड़े-बड़े बाजार, राजा का महल और अन्य भव्य इमारतें बनाई गई थी। अब्दुल रज्जाक देवराय द्वितीय को एक निरंकुश शासक बताते हैं, जिसके पास एक मिलियन से अधिक सैनिकों की सेना थी, जिसमें लगभग एक हजार हाथी थे। अब्दुल रज्जाक के अनुसार राजा शासन में ब्राह्मणों को बहुत अधिक महत्व देता था। रज्जाक ने विजयनगर राज दरबार, राजा की वेशभूषा, ऑर्नामेंट्स और राजा के हरम का विस्तार से वर्णन किया है। राजा की कई रानियाँ थीं। हरम में किसी बाहरी व्यक्ति के प्रवेश की सख्त मनाही थी, यहाँ तक कि दस वर्ष की आयु के बाद लड़कों को भी उनकी माओं से अलग कर दिया जाता था। शहर के बाजारों के बारे में वे लिखते हैं कि शहर की मेन स्ट्रीट के दोनों ओर आर्टिजन्स के लिए स्टॉल बनाए गए हैं, जिसमें सभी तरह के आर्टिजन्स अपना सामान बेचते हैं। वो ये देखकर आश्चर्यचकित थे कि ज्वेलर्स खुलेआम मोती, हीरे, माणिक और पन्ना बेचते हैं। रज्जाक ने अपने ट्रैवल अकाउंट में विजयनगर के ब्रॉथल्स का भी उल्लेख किया है। उनका ऑब्जर्वेशन था कि यहाँ वेश्यावृत्ति को एक व्यवसाय की तरह चलाया जाता था और राज्य द्वारा इनसे नियमित रूप से टैक्स वसूल किया जाता था, जिससे मिले रेवेन्यू द्वारा पुलिसिंग की व्यवस्था की जाती थी। राज्य की पुलिस व्यवस्था की तारीफ करते हुए रज्जाक लिखते हैं कि एक बार जब उनके साथियों द्वारा खरीदे गए दास भाग गए और काफी छानबीन करने के बाद भी नहीं मिले, तो पुलिस ने उन लोगों को पूरे नुकसान की भरपाई की। रज्जाक ने विजयनगर में वार्षिक महानवमी फेस्टिवल में भाग लिया था। वो बताते हैं कि इस उत्सव में राजा रानी के अलावा राज्य के सभी गवर्नर शामिल हुए थे।
कई दिनों तक चलने वाले इस उत्सव में मल्टी स्टोरी मंडपों का निर्माण किया गया था। इस उत्सव में युवा महिला सिंगर्स और डांसर्स ने अपनी आर्ट का अद्भुत प्रदर्शन किया था। अपने यात्रा विवरण में रज्जाक ने विजयनगर में होने वाले राजनीतिक षड्यंत्रों का भी उल्लेख किया है। एक फेस्टिवल के दौरान राजा के भाई ने ही उसे मारने का प्रयास किया था, परंतु वो असफल रहा। इसके बाद देवराय ने उन सभी लोगों को मौत के घाट उतार दिया जो इस षड्यंत्र में शामिल थे। आइए अब हम पुर्तगाली अधिकारी दुआर्टे बारबोसा के यात्रा संस्मरणों द्वारा विजयनगर के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। दुआर्टे बारबोसा। बारबोसा भारत में पुर्तगाली बस्तियों के एक अधिकारी के रूप में 1500 ईस्वी से 1516-1517 के बीच भारत आए थे। वे कन्नानौर के पुर्तगाली कारखाने में एक क्लर्क के रूप में तैनात थे और कभी-कभी मलयालम भाषा के इंटरप्रेटर के रूप में भी कार्य करते थे। उन्होंने अपनी बुक लिव्रो डी डुआर्टे बारबोसा में विजयनगर की यात्रा संबंधी अपने संस्मरणों को संकलित किया है। उन्होंने अपने ट्रैवल अकाउंट्स में वीर नरसिंह तुलुव के शासनकाल का उल्लेख किया है। उन्होंने विजयनगर को मजबूत स्टोन वॉल और पहाड़ियों से घिरा हुआ बताया है, जिसके एक तरफ तुंगभद्रा नदी बहती थी, जो नगर को एक नेचुरल डिफेंस प्रदान करती थी। बारबोसा लिखते हैं कि इन स्टोन वॉल्स के अंदर विजयनगर के राजाओं द्वारा समतल मैदान में भव्य महलों, मंदिरों का निर्माण करवाया गया था। आइए अब हम डोमिंगो पेस के दृष्टिकोण से विजयनगर साम्राज्य के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। डोमिंगो पेस। पुर्तगाली ट्रैवलर डोमिंगो पेस 1520 से 22 के मध्य कृष्णदेव राय के शासनकाल में विजयनगर आए थे। उन्होंने विजयनगर के फोर्टिफिकेशन, सड़कों और बाजारों के साथ-साथ हम्पी में प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर सहित शहर के प्रमुख मंदिरों के बारे में अमूल्य जानकारी दी है। विजयनगर के साइज का उल्लेख करते हुए वे कहते हैं कि इसका साइज रोम के बराबर है, जिसमें असंख्य लोग रहते हैं। विजयनगर के बाजारों के बारे में उल्लेख करते हुए उन्होंने लिखा है कि इन बाजारों में विश्व की ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो न बिकती हो। रज्जाक की तरह पेस ने भी महानवमी फेस्टिवल का विस्तार से वर्णन किया है, जिसकी शुरुआत राजा के महल से होती थी। उन्होंने इस फेस्टिवल में मेल एंड फीमेल वॉरियर्स के बीच रेसलिंग के मैचेस का उल्लेख किया है। आइए अब हम फर्नाओ नूनिस के ट्रैवल अकाउंट के जरिए Vijaynagar Empire को देखते हैं। फर्नाओ नूनिस। पुर्तगाल के फर्नाओ नूनिस घोड़ों के व्यापारी थे, जिन्होंने 1535 से 1537 के मध्य विजयनगर साम्राज्य की राजधानी में तीन साल बिताए थे।
नूनीज अच्युत देव राय के शासनकाल में विजयनगर आए थे। नूनीज विजयनगर के इतिहास में विशेष रूप से रुचि रखते थे। उन्होंने अपने यात्रा विवरण में विजयनगर साम्राज्य की दक्कन के सुल्तानों और उड़ीसा के राय शासकों के साथ हुई वॉर्स का वर्णन किया है। नूनीज ने भी विजयनगर में हर साल होने वाले महानवमी फेस्टिवल का उल्लेख किया है। उन्होंने अपने ट्रैवल अकाउंट्स में विजयनगर साम्राज्य में महिलाओं द्वारा पहने जाने वाले एक्स्ट्रॉर्डिनरी ज्वेलरी, सती प्रथा, राजकीय समारोहों के अवसर पर गणिकाओं द्वारा किए जाने वाले अद्भुत नृत्य और राजा की सेवा में कार्यरत हजारों महिलाओं का विस्तृत वर्णन किया है। कंक्लूजन। विजयनगर आने वाले इन यात्रियों के ट्रैवल अकाउंट्स विजयनगर की हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट करने का एक इंपॉर्टेंट सोर्स हैं। इन यात्रियों के ट्रैवल अकाउंट से हमें Vijaynagar Empire की rich economy, flourishing trade, social norms and customs और फेस्टिवल्स के बारे में जानकारी मिलती है। पर हमें इन अकाउंट्स के उपयोग को लेकर केयरफुल रहने की जरूरत है, क्योंकि इन ट्रैवलर्स का cultural and religious background Indian culture से बिल्कुल अलग था। ऐसे में इस बात की बहुत संभावना है कि उनके सांस्कृतिक पूर्वाग्रह उनके यात्रा वृत्तांतों में भी शामिल हो गए हों। अपने different cultural and religious background के चलते वे उन चीजों के प्रति अधिक आकर्षित होते थे जो उन्हें अजीब या चौंकाने वाली लगती थी, और वे अक्सर उन्हें बढ़ा चढ़ाकर पेश करते थे। जैसे उन्होंने अपने ट्रैवल अकाउंट्स में मूर्ति पूजा और सती प्रथा का वर्णन बहुत बढ़ा चढ़ाकर किया है। कुल मिलाकर Vijaynagar Empire के बारे में इन यात्रियों ने जो वर्णन किया है, उससे न सिर्फ हम विजयनगर साम्राज्य की राजनीति, अर्थव्यवस्था, सामाजिक रीति रिवाजों और व्यापारिक गतिविधियों आदि के बारे में जान सकते हैं, बल्कि इन ट्रैवल अकाउंट से यह भी पता चलता है कि एक डिफरेंट कल्चरल बैकग्राउंड से आने वाला व्यक्ति तत्कालीन भारत को किस नजरिए से देखता था। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।